Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज मंडे है और इग्नू की तरफ से जो दिसंबर 2023 का लास्ट अपडेट आया था वो आपका 3 जनवरी को आया था और उसके बाद से अभी तक कोई भी नया अपडेट इग्नू की तरफ से देखने को यहाँ पर हमको नहीं मिला है। तो 10 दिन से भी ज़्यादा का टाइम हो गया है, लेकिन इग्नू की तरफ से कोई भी अपडेट यहाँ पर देखने को नहीं मिला है। तो देखिए, वैसे इग्नू का जो अपडेट है दिसंबर 2023 का, ये तो नहीं आ रहा है, लेकिन इसके साथ साथ इग्नू की तरफ से जो बाकी अपडेट हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि revaluation ऑफ जून 2023 का भी रिजल्ट यहाँ पर आपको स्टेटस 3 जनवरी का ही शो होगा। ये जो रिजल्ट है ये भी 3 जनवरी के बाद नहीं अपडेट हुआ है। उसी के साथ साथ अगर मैं और रिजल्ट की बात करूं तो बाकी जो रिजल्ट हैं इग्नू के वो भी अभी तक इग्नू की तरफ से अपडेट नहीं किए गए हैं, क्योंकि 3 जनवरी के बाद से अभी तक यहाँ पर ना तो दिसंबर 2023 का और ना ही दिसंबर 2023 का जो रिजल्ट है टर्म एंड एग्जाम का, वो भी यहाँ पर अपडेट नहीं किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो। तो तीनों ही अपडेट एक साथ आ रहे हैं, दिसंबर 2023, जून 2023 और जून 2023 रिवैल्यूएशन। तो तीनों ही अपडेट अभी तक अपडेट नहीं हुए हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इग्नू का जो रिजल्ट होता है वो आपका हर 6 से 7 दिन में नॉर्मली अपडेट होता है, लेकिन अभी 10 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो देखिए, इग्नू में जो इवेल्युएशन सेंटर होते हैं वो एक ही इवेल्युएशन सेंटर है, और जैसा कि आप लोग जानते हो कि जो अलग-अलग इवेल्युएशन सेंटर है अलग-अलग एरिया के हिसाब से, वहाँ पर लाखों स्टूडेंट्स की कॉपीज चेक होती हैं। तो इस वजह से, क्योंकि यहाँ पर जून 2023 का भी रिजल्ट है और जून 2023 रिवैल्यूएशन का भी रिजल्ट है और दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम का भी रिजल्ट है, तो ये तीन-तीन जो कॉपीज हैं ये एक साथ चेक हो रही हैं और इनका जो रिजल्ट है वो एक साथ डिक्लेयर करना बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स होते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है इस बारे में। और इवेल्युएशन सेंटर पर भी डिपेंड करता है कि आपका रिजल्ट कब अपडेट होगा और आपका इवेल्युएशन सेंटर जो है वो कितना टाइम लेता है आपकी कॉपीज को चेक करने में। तो इसीलिए वैसे कभी-कभी ऐसा भी होता है कि मान लीजिए यहाँ पर जो स्टेटस है वो अपडेट नहीं होता, लेकिन आपका रिजल्ट अपडेट हो जाता है, तो वो होता है टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से। अब यहाँ पर ऐसा हुआ है या नहीं ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पर अभी तक तो स्टेटस अपडेट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी आप अपना जो रिजल्ट है वो यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर डाल के चेक ज़रूर कर लेना, क्योंकि इग्नू में कभी-कभी पोर्टल में प्रॉब्लम हो जाती है और स्टेटस अपडेट नहीं होता, लेकिन वहाँ से अपडेट हो जाता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम भी कई बार होती है इग्नू में, पिछली साल भी ऐसी प्रॉब्लम हुई है। तो आप ये भी एक बार करके देख लिया करो, यहाँ पर स्टेटस अपडेट ना हो तो भी एक बार अपना जो नंबर है उसको एक बार जो एनरोलमेंट नंबर है उसको यहाँ पर डालकर सबमिट करके उसको एक बार चेक किया करो, ताकि वो पता चल जाए कि रिजल्ट वाकई में अपडेट हुआ है या नहीं। उसी के साथ साथ अगर आपको जो रिजल्ट है वो पिछली बार अपडेट नहीं हुआ था तो शायद हो सकता है कि पिछली बार जब आपने चेक किया हो तो पोर्टल में कोई टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से जब आपने चेक किया था रिजल्ट तब आपका रिजल्ट शो ना हो रहा हो, लेकिन उसके बाद से आपका रिजल्ट वहाँ पर अपडेट तो हो गया लेकिन पोर्टल पर शो नहीं हुआ। तो इसीलिए अपना ग्रेड कार्ड भी चेक कर लिया करो एक बार, ताकि आप कंफर्म हो जाओ कि आपका जो रिजल्ट है वो अपडेट हुआ है या नहीं, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट के जो पोर्टल है इसमें प्रॉब्लम होती हो जाती है। कभी-कभी यहाँ पर स्टेटस अपडेट नहीं होता है, कभी-कभी जब आप एनरोलमेंट नंबर डालते हो तो मार्क्स तो अपडेट हो गए आपके, लेकिन शो नहीं होते वहाँ पर। तो इस तरह का सर्वर में प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से जो इग्नू का रिजल्ट है उसमें दिक्कत आती है। बाकी मैंने आपको बता दिया कि इवैल्यूएशन सेंटर और जो तीन रिजल्ट एक साथ अपडेट हो रहे हैं उसकी वजह से भी रिजल्ट में टाइम लग रहा है, लेकिन होपफुली आपका जो रिजल्ट है वो एक दो दिन में ज़रूर अपडेट हो जाएगा। जब भी अपडेट होगा मैं आपको इस चैनल पर ज़रूर अपडेट करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video. Thank you so much.